Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले दो तीन महीने से लगातार रेड सी में शिप्स के ऊपर अटैक किए जा रहे थे। उसका कारण था यमन में जो हौतीज हैं वो अटैक कर रहे थे शिप्स के ऊपर ड्रोन के माध्यम से अलग-अलग तरीके से। लेकिन यहां पर क्या होता है, इन्हीं सारी चीजों के बीच जो सोमालिया कोस्ट के पास कई सारे अटैक्स देखने को मिल रहे हैं, मतलब लगातार जो अटैक्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। और वो जो कारण है उसका है बेसिकली आपने समुद्री लुटेरों के बारे में सुना होगा जिनको पायरेट्स कहा जाता है। तो क्या हुआ है, एक बड़ी खबर सामने आई आज सुबह सुबह बताया गया है कि पंद्रह इंडियन से जो क्रूज है, जो फिफ्टीन इंडियन का क्रूज है वो एक शिप के ऊपर था, वेसल के ऊपर था, उसको हाईजैक कर लिया गया है। ये आप देख सकते हो, Liberian ship hijack, fifteen Indian crew on board vessel hijack near Somalia coast. तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि एग्जैक्टली ये वाला मामला क्या हुआ है और साथ ही साथ जो सोमालिया कोस्ट के पास लगातार पायरेसी होती रहती है उसका रूट कॉज क्या है, क्यों आखिरकार जो सोमालियन लोग हैं वो लगातार हाईजैक करते रहते हैं, ये काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कल से हमारा जो एस I P plus का बैच है स्टार्ट हो रहा है। मतलब अगर आप यूपीएससी प्रीलिम्स दो हज़ार चौबीस को क्रैक करना चाहते हैं तो हमारा ये बैच ले सकते हैं, जिसके अंदर जो पूरा एक रिवीजन है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से जो तैयारी है वो कराई जाएगी, टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा ताकि आपका प्रीलिम्स क्रैक हो सके। या फिर अगर मान लीजिए आपको पूरी तैयारी करनी है, मतलब जो फाउंडेशन चाहिए यूपीएससी का, जिसमें प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू, मतलब इसके अंदर आपको एसआईपी भी मिल जाएगा और जो पूरा तैयारी होता है सब कुछ मिलने वाला है। काफी बड़ा बैच ये आपका एट्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। आपको सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए, चाहे आप कोई भी कोर्स लेते हैं studyiq पर। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर एक शिप का नाम है एम वी लीला नॉकफॉक। मैं आपको दिखाता हूं, ये आप देख सकते हो, ये है आपका वेसल एम वी लीला नॉकफॉक और ये बेसिकली रजिस्टर्ड है लिबेरिया में, ठीक है। तो अफ्रीका में जो लिबेरिया कंट्री है वहां का ये रजिस्टर्ड वेसल है। ये आपका गुजर रहा था सोमालिया कोस्ट के पास से। अब आप देख सकते हो ये है आपका अफ्रीका। अफ्रीका के एकदम ईस्टर्न साइड में आप जाओगे तो यहां पर अक्सर आपने सुना होगा हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में, जिसमें ये वाला जो कंट्री है Somalia, let me tell you, Somalia दुनिया का सबसे आप कह सकते हैं गरीब देशों में आता है। तो ये जो सोमालिया कोस्ट आप देख रहे हो ना, ये पूरे अफ्रीका में अगर आप देखोगे जितने भी देश हैं को जहां पर इनका कोस्ट है, सबसे ज्यादा कोस्टल एरिया सोमालिया के पास ही है। और यहीं पर से अक्सर खबर आती रहती है पायरेसी की। और यहां पर क्या हुआ है, ये जो वेसल है जो मैंने आपको दिखाया एमवी लीला नॉकफॉक, जिसमें पंद्रह भारतीय हैं, उनको हाईजैक कर लिया गया है। तो एक बड़ी यहां पर खबर आई है और साथ ही साथ बताया जा रहा है कि ये जो हाईजैक है इसके बारे में कल शाम को पता चला था और इसी की वजह से यहां पर जो Indian Navy है वो तुरंत हरकत में आती है। एयरक्राफ्ट हो गया, शिप हो गया, उनको भेजा गया है। लेकिन जैसा मैंने आपको बोला, जो चिंताजनक बात है कि इसमें पंद्रह भारतीय सवार हैं, उनको जल्द से जल्द छुड़ाने की कोशिश की जा रही है। जहां तक Indian Navy का सवाल है जो एक्शन में आई है, मैं आपको बता दूं उन्होंने जो कम्युनिकेशन है वो स्टैब्लिश कर लिया है वेसल के साथ। वहां पर जो आ, हमारे क्रू मेंबर्स थे, सबसे पहले हमें यह देखना था कि क्या वो सेफ हैं कि नहीं है। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, Indian Navy का जो एयरक्राफ्ट है उसको वहां पर फ्लाई कराया गया वेसल के पास और वहां पर से स्टैब्लिश किया गया क्रू मेंबर्स के साथ, तब पता चला कि हाँ वो लोग सेफ हैं। लेकिन साथ ही साथ यहां पर आप देख सकते हो जो वेसल में पंद्रह भारतीय थे, जो क्रू मेंबर्स थे, उन्होंने एक पोर्टल के ऊपर, Indian Navy को पोर्टल के ऊपर इंडिकेट किया, मैसेज सेंड किया और उस मैसेज में बोला कि लगभग पांच से छह अननोन आर्म्ड पर्सनल, मतलब कि जिनके पास बंदूक होगा, आर्म्स होंगे, ऐसे पांच से छह जो लोग हैं वो शिप के ऊपर आ चुके हैं और उसको हाईजैक कर लिया है। और जैसे ही ये खबर मिलती है, जैसा मैंने आपको बोला, तुरंत यहां पर इंडियन आर्मी ने रेस्पॉन्ड किया। और आप देख सकते हो यहां पर क्या होता है कि एक मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट होता है, जैसे हमारी नेवी के पास पेट्रोल एयरक्राफ्ट है, उसको इस शिप के ऊपर भेजा गया और इस शिप के ऊपर भेजकर जो कम्युनिकेशन है वो स्टैब्लिश कराया गया और यहां पर बातचीत जारी की गई। और इसके साथ साथ मदद के लिए भारत ने आईएनएस चेन्नई को डिप्लॉय कर दिया। ये आप देख सकते हो, ये हमारा डिस्ट्रॉयर है आईएनएस चेन्नई, उसको यहां पर तुरंत भेजा गया है ताकि जो भी मदद करनी हो कर सके हम, वो यहां पर किया जाएगा। और यहां पर अल्टीमेटली यही बताया जा रहा है कि जो ओवरऑल सिचुएशन है इस समय उसको क्लोजली मॉनिटर किया जा रहा है in coordination with other agency, जो बाकी के एजेंसीज हैं उनके साथ बातचीत हो रही है कि कैसे हम उस जो Hijacked Ship है उसको निकाल सकते हैं। और इसका जो टोटल डिटेल है, देखिए इसके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल अभी रिलीज नहीं किया गया है कि कौन लोग हैं, किन्होंने किया है, कैसे किया है, एग्जैक्टली अभी शिप कहाँ है, वो सारी चीजें अभी हमें नहीं पता है। लेकिन मैं आपको बता दूं यहां पर जो पायरेसी का मामला है, जो अटैक्स हैं, पायरेट्स अटैक हैं, जो समुद्री लुटेरे होते हैं, उनमें थोड़ा सा इजाफा आपको अभी रिसेंट टाइम्स में देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले की ही बात है, एक माल्टा बेस्ड शिप था, मर्चेंट वेसल था, जिसको अननोन अटैकर्स ने अगेन हाईजैक कर लिया था। और इसकी वजह से ऐसा लग रहा था कि क्या वापस से जो पायरेसी है अरेबियन सी में, इंडियन ओशन में, उसमें इजाफा देखने को मिल रहा है। और ये जो वेसल है, बताया जा रहा था कि छह पायरेट्स के द्वारा हाईजैक किया गया था, क्योंकि ये जो छह पायरेट्स हैं उन्होंने इलीगल तरीके से बोर्ड कर लिया था। और Indian Navy ने एक मेंबर्स को रेस्क्यू भी किया था, उस पर अट्ठारह क्रू मेंबर सवार थे उस वेसल के ऊपर और उसमें से एक मेंबर को चोटें आई थी, प्रॉब्लम हुआ था, जो कि बुल-, बल्गेरिया का था, तो उसको Indian Navy ने यहाँ से निकाला और ये मदद की गई थी आईएनएस कोची के द्वारा ताकि उसको मेडिकल जो जो फैसिलिटीज हैं वो प्रोवाइड की जा सकें। खैर यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो पायरेसी अगर आप देखोगे ना, अगेन इस मैप को आप ध्यान से देखिए, ये आप देख रहे हो यहाँ पर है सोमालिया और इसका पूरा बड़ा कोस्टल रीजन है। तो यहाँ से जो भी शिप्स गुजरती हैं उनको थोड़ा सा चौकन्ना रहना पड़ता है। स्पेशली मैं बता दूं जो इंश्योरेंस का कॉस्ट होता है ना, जो भी शिप्स यहाँ से गुजरते हुए जाती हैं इसके पास से, तो जो इंश्योरेंस का कॉस्ट है वो थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, क्योंकि चांसेस होते हैं कि वो जो शिप है उसके ऊपर अटैक किया जा सकता है पायरेट्स के द्वारा। और 2008 से 2013 के बीच में वो ऐसा समय था जब पीक पर चल रहा था, मतलब पायरेसी एकदम पीक पर चल रही थी, लेकिन धीरे धीरे उसमें डिक्लाइन देखने को मिला क्योंकि मल्टीनेशनल जो एफर्ट है जिसमें Indian Navy भी शामिल थी, उन सब ने यहां पर मदद की ताकि यहां पर पायरेसी को खत्म किया जा सके। क्योंकि आपको अल्टीमेटली समझना है कि यहां पर बहुत सारा ट्रेड, ये रेड सी के माध्यम से बहुत सारा ट्रेड यहां से होता है, और अगर इसी तरह से जो जो वेसल्स हैं उसको कैप्चर किया जाएगा पायरेट्स के द्वारा तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है ओवरऑल ट्रेड के लिए। तो इसको रिड्यूस करने की कोशिश की गई, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया अभी रिसेंट टाइम्स में यहां पर वापस से चीजें बढ़ गई हैं। तो क्वेश्चन आपके मन में यह आना चाहिए कि आखिरकार यहीं पर ऐसा क्यों होता है? शिप्स तो पूरे दुनिया में गुजरती हैं, अलग-अलग जगह से अलग-अलग वाटर से गुजरती हैं, तो यहीं पर ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से है? तो देखो वहां पर आपको थोड़ा सा चीजें समझनी होंगी। जैसे सोमालिया की अगर हम बात करें ना, यहां पर जो पॉपुलेशन है, जो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन है, वो मोस्टली आपको सुन्नी मुस्लिम्स की देखने को मिलेंगी। हुआ क्या है कि वहां से सुन्नी मुस्लिम जो है कई लोग या तो माइग्रेट कर गए हैं, लेकिन जो भी लोग वहां पर बचे थे वो ज्यादातर गरीबी में जी रहे थे। वहां पर सूखा पड़ रहा था, डेजर्टिफिकेशन हो रहा था, सॉइल इरोजन हो रहा था, और कई जो सोमालिया सोमालियंस हैं वो बेसिकली नोमैड्स हैं, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते हैं। और उनके पास जो लाइवलीहुड के लिए फ्लॉक्स थे, मतलब कि जो आपके आ, आ, कहते हैं ना लाइव स्टॉक की बात करते हैं, भेड़ बकरी वगैरह, तो जिनको एक जगह से ये दूसरे जगह ले जाते हैं, तो नेचुरल डिजास्टर्स वगैरह आने की वजह से बहुत बड़ा पोर्शन उनका लाइव स्टॉक का एक तरह से जो है डेड हो गया, वो आपका डिजास्टर में खत्म हो गया, जिसकी वजह से यहां पर इनके पास कोई ऑल्टरनेटिव नहीं बचा इनकम के लिए, और उसी की वजह से ये धीरे धीरे फायर पायरेसी के अंदर आते रहे। यहां पर बताया जाता है कि एक छोटा सा पॉपुलेशन था जो फार्मर्स थे उसमें, जो यहां पर एग्रीकल्चर करते थे, लेकिन सॉइल इरोजन की वजह से, फर्टिलाइजर और इंस्टेबिलिटी हो, ना होने की वजह से यहां पर जो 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 फार्मर्स हैं उनका क्रॉप यील्ड बढ़ा नहीं और उनको लगातार लॉस होता रहा। और साथ ही साथ सोमालिया में मैं आपको एक और चीज बता दूं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, वहां पर एक प्रॉपर सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलेगा। मतलब जैसे हमारे देश में सेंट्रल बैंक है, आरबीआई है, जो मनी सप्लाई को कंट्रोल करती है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है, वो कुछ भी आपको सोमालिया के अंदर देखने को नहीं मिलता है। वहां की इकोनॉमी बेसिकली क्या है, जो रेमिटेंसेज होते हैं ना, वहां से जो लोग बाहर जाते हैं फिर अपने घर पैसा भेजते हैं, या फिर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं ह्यूमैनिटेरियन, वो लोग पैसा वगैरह देते हैं, एड देते हैं, उसी प्रकार से उनकी इकोनॉमी एक तरह से चल रही होती है। और जैसा मैंने आपको बताया कि पूरे अफ्रीका में अगर आप देखोगे तो सोमालिया का सबसे बड़ा कोस्ट आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर जो सोमालिया के लोग हैं उन्होंने इसका बेनिफिट नहीं उठाया। मतलब कि आप सोच के देखिए, इतना बड़ा कोस्टल रीजन है, अगर ये चाहते तो फिशिंग के माध्यम से, बहुत सारी चीज़ों के माध्यम से ये अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा सकते थे, इनकम जनरेट कर सकते थे, लेकिन अल्टीमेटली ये दूसरे दिशा में चले गए, गलत दिशा में चले गए। उन्होंने अपना पैसा कम लेने के लिए, लाइवलीहुड को गुजारने के लिए यहाँ पर जो कुछ फिशरमैन थे जिनके पास स्किल्स था, उन्होंने मिलिटेंट्स को ज्वाइन कर लिया। और क्या होता था कि जब भी वहां से थोड़े बहुत शिप, मैं नाइनटीन नाइंटीज़ की बात कर रहा हूं, जो भी कोई शिप्स वगैरह वहां से गुजरता था वहां पर उसको कैप्चर करते थे और वहां से जो भी उनको मिलता था वो लूट लेते थे। और कई बार जो क्रू मेंबर्स हैं उनको वहां पर कैप्चर कर लेते, हाईजैक कर लेते थे और फिर रैंसम मांगते थे लोगों के द्वारा कि आप हमें ये पैसा ट्रांसफर करिए दीजिए तभी हम इनको छोड़ेंगे। तो इस तरह से धीरे धीरे चीजों की शुरुआत होने लग गई और जो पूरा वाटर है इसका आसपास का एक तरह से टेरराइज्ड हो गया। डरते थे, यहाँ पर जो शिप्स हैं वो वहां से गुजरने से डरती थी कि कभी भी उनको कैप्चर कर लिया जाता है, क्योंकि मैं आपको बता दूं इनके पास धीरे धीरे कई सारे टेक्नोलॉजीज आने लगी। ये शिप्स को ट्रैक कर लेते थे कौन सा शिप वहां से गुजर रहा है, कहां पर है, और तुरंत वहां पर पहुंचकर उस शिप को कैप्चर कर लिया जाता था। अब इसकी वजह से देखिए क्या होने लग गया कि क्योंकि यहां पर जो शिपिंग कंपनीज हैं वो तो भय में ही रहेंगी, जो शिपिंग कंपनीज हैं अपने शिप को यहां पर भेजती हैं उनको कैप्चर कर लिया जाता था। तो अब क्या होने लगा कि शिपिंग कंपनीज ने धीरे धीरे इन पायरेट्स के साथ साठगांठ कर ली, उनके साथ एक एग्रीमेंट कर लिया कि देखो मेरा शिप यहां से गुजर रहा है, उसको जाने देना, उसको कैप्चर मत करना, थोड़ा बहुत जो भी हम आपको पैसा चाहिए हाँ, मतलब मंथली बेसिस पर एक रेगुलर पीरियड पर हम आपको ये पैसा देते रहेंगे। और इस तरह से जो पूरा इनका कारोबार है वो एक तरह से स्टैब्लिश हो गया था। लेकिन जैसा मैंने आपको बोला, वापस से ये जो गतिविधि स्टार्ट हुई है, पायरेसी होने लग गया है, पायरेट्स के द्वारा कैप्चर किया जा रहा है, ये चिंताजनक बात है। और सबसे पहले तो हमारे जो पंद्रह भारतीय हैं उनको छुड़ाने की आवश्यकता है। देखते हैं आगे क्या होता है, बट I hope कि इस वीडियो से आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which among the following countries, ये जो चार देश आप देख रहे हैं इनमें से कौन सा देश अफ्रीका में लैंडलॉक्ड नहीं है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, कोई भी बैच चाहते हैं, जैसे हमारा कल कल से एसआईपी स्टार्ट हो रहा है, या फिर फाउंडेशन चाहिए, या फिर आरबीआई का जो बैच है दोस्तों वो स्टार्ट हो रहा है StudyIQ पर, जो भी आपको लेना है you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope video आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।